नमस्कार। सबसे पहले मैं आज जगती टाउनशिप में अपने सभी कश्मीरी डिस्प्लेस माइग्रेंट अपनी बरादरी के लोगों को एक बहुत बड़ा जो तोहफा है, एक बहुत बड़ी जो खुशखबरी है यहाँ हमें सुनने को मिली। तो आनन फानन में कैंप और नॉन कैंप के लोगों में एक एक बड़ा ही एक खुशी का माहौल जो है, एक बहुत बड़ा उत्सव जो है वो आज हमारे नवरात्रों में जो ये तोहफा मिला, मैं तो इसको तोहफा ही कहूँगा, जो हमारे सी ई ओ और इसकी पूरी टीम और साथ ही खसूसन जो जिनकी एफर्ट्स से हमारे जो आदरणीय माननीय जो हमारे रिलीफ कमिश्नर साहब जो है, इनके एफर्ट्स से जो आज इस M-Form जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टियों के जितने भी हमारे सारे नेता लोग जो दो दिन पहले जो है जो हमारे सी ई ओ के साथ जो मीटिंग हुई और यूनानिमसली वन वॉइस में जो है इस M-Form को हटाने का जो वहाँ पर जो एक प्रस्ताव रखा गया। और मैं चाहूँगा कि आपको मैं ये चीज़ ज़रूर कहूँगा कि आए दिन M-Form के ऊपर जब भी असेंबली या पार्लियामेंट के इलेक्शन हुआ करते थे तो बढ़ चढ़ के लोग जो है इसके विरोध में कई तरीके के प्रो, प्रोटेस्ट भी हुए और इस M-Form को हटाने के लिए डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टियों ने अपनी अपनी तरफ से इस आवाज़ को बुलंद किया और उस बुलंद आवाज़ को उठाने का आज वो रिजल्ट जो है जो हमें आज खुशखबरी जो इस नवरात्रि के और जंगत्रे के दिन जो मिला, हम हार्दिक बधाई देते हैं अपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो इंडिया के हैं और सभी हमारे यहाँ के सी ई ओ हैं और यहाँ के जो हमारे रिलीफ कमिश्नर हैं और पूरी टीम को कश्मीरी विस्थापित पैंतीस साल के बाद डेमोक्रेसी का जो हक है, अपने वोट डालने का जो हक है, जैसे पूरे हिंदुस्तान में थ्रू आउट इंडिया में जिस तरीके से एक नागरिक जो है जिसका राइट है अपना वोट डालना, आज बढ़ चढ़ Kashmiri Pandit कम्युनिटी को मैं ये अपील करता हूं कि आज इस उत्सव को बढ़ चढ़कर मनाइए और आने वाले टाइम में बढ़ चढ़कर बाहर निकलिए और अपना वोट का अधिकार जो है जिस किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को देना होगा, आप निकलिए, आइए और जो प्रतिक्रिया जो जिस जिसने भी ये M-Form जिस पॉलिटिकल पार्टी या जिसके पीछे भी जिन लोगों की एजेंसियां जो इस तरीके का काम कर रही थी, आज मुंह तोड़ जवाब जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर इंडिया ने और यहाँ के ई ओ साहब ने और कमिश्नर साहब ने इस पर जो काम किया, ये बधाई के पात्र है। फिर हार्दिक बधाई और मुबारक।